हेलो स्टूडेंट्स, welcome और welcome back to my channel. आज हम class 12th वितान बुक का चैप्टर नंबर सेकंड है जूझ, इसकी value based question and answer को कवर करेंगे। और ये जो क्वेश्चन आंसर है स्टूडेंट्स एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इस चैप्टर से रिलेटेड एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर भी कवर हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो उसको चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट हम अपने क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन नंबर वन है, लेखक के दादा का पढ़ाई के प्रति जो दृष्टिकोण था उसे आप कितना उपयुक्त पाते हैं और ऐसे लोगों के दृष्टिकोण में बदलाव लाने के लिए आप क्या प्रयास कर सकते हैं। यहाँ पर लेखक के दादाजी से मतलब है लेखक के फादर। तो उत्तर होगा, लेखक चाहता था कि वह भी अन्य बच्चों के साथ पाठशाला में जाए, जाकर पढ़ाई करे और अच्छा आदमी बने। पाठशाला जाने के लिए उसका मन तड़पता था, पर उसके दादा का पढ़ाई के प्रति दृष्टिकोण जो था वो बिल्कुल भी स्वस्थ नहीं था। जब लेखक देखता था कि दूसरे बच्चे पाठशाला जा रहे हैं तो वो भी सोचता था कि वो भी पढ़ाई करने के लिए स्कूल में जाए और वहाँ पर जाकर पढ़ लिख कर वो एक सभ्य आदमी बने। लेकिन उसके पिता नहीं चाहते थे कि वो स्कूल में जाए, वो उसे खेतों के काम में लगा कर रखते थे और ख़ुद वो सारा दिन आवारागर्दी किया करते थे। वे चाहते थे कि लेखक पढ़ाई करने के बजाय खेतों में काम करे और जानवरों को चराए, और ऐसा ही वो बेचारा किया भी करता था। उसके पिता उसे डांटते डपटते थे और उस पर हमेशा रोब झाड़ते थे। खुद तो वो कोई काम नहीं करते थे, लेकिन वो बेचारा ये सारे काम करने के लिए मजबूर था। किसी दिन खेत में काम करने के लिए ना जाने पर वो लेखक लेखक को बहुत बुरी तरह से डांटते थे। बच्चे को पढ़ाई से विमुख करने वाला, बच्चों की शिक्षा में बाधक बनने वाला ऐसा दृष्टिकोण किसी भी कोण से उपयुक्त नहीं है और हम ऐसा किसी भी नहीं चाहते कि ऐसा कोई भी व्यक्ति ऐसा दृष्टिकोण रखे कि वो अपने बच्चों को ना पढ़ाए और अपने बच्चों को ना पढ़ाकर वो मजदूरी में, घर के कामकाज में लगा दे। तो ये जो दृष्टिकोण है ये माँ बाप का तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर वो अपने बच्चों का भला नहीं चाहेंगे तो कौन चाहेगा। ऐसे लोगों का दृष्टिकोण बदलने के लिए मैं निम्नलिखित प्रयास करूंगा या करूंगी। लेखक के दादा जैसे लोगों को शिक्षा का महत्व बताएंगे और शिक्षा से वंचित बच्चे मजदूर बन जाते हैं, उनके पास मजदूरी करने के अलावा और कोई साधन नहीं रहता और अपना पूरा ही जीवन वो सिर्फ और सिर्फ दो जून की रोटी कमाने में ही बिता देते हैं और वो भी उन्हें नसीब नहीं होती। तो सबसे पहला काम तो हम यही करेंगे कि हम ऐसे बच्चों के माता-पिता के पास जाएंगे और उन्हें बताएंगे कि शिक्षा का कितना बड़ा महत्व है। अगर वो आज अपने बच्चों को शिक्षा के धन से वंचित रखेंगे तो उनका बच्चा जो है मजदूरी करेगा और उसके बाद वो अपना सारा ही जीवन कठिन परिश्रम करता रह जाएगा और उसके बावजूद वो अपने लिए दो टाइम का खाना भी अच्छे तरीके से नहीं जुटा पाएगा। और अगर वो खुद परेशान रहेगा तो वो अपने माँ बाप का ध्यान कैसे रखेगा, अपनी जिम्मेदारियों को कैसे पूरा करेगा। तो सबसे पहले तो हम ऐसे परिवार के लोगों के पास जाकर उनको शिक्षा का महत्व समझाने की कोशिश करेंगे।
शिक्षा व्यक्ति के जीविकोपार्जन में साधन का कार्य करती है। अब जो शिक्षा होती है ये केवल एक शिक्षित होने के लिए नहीं है, बल्कि ये इंसान को कमाई करने के एक अच्छे अवसर भी प्रदान करती है। हम उन्हें ये सब चीज़ें बताएंगे, इस तथ्य से उन्हें अवगत कराएंगे कि पढ़ने लिखने के बाद व्यक्ति एक सभ्य समाज का महत्वपूर्ण हिस्सा बन जाता है और वह समाज के उत्थान में अपनी भागीदारी को प्रस्तुत करता है। क्योंकि जब पढ़ लिख कर व्यक्ति एक सभ्य इंसान बनता है तभी तो वो समाज के लिए कुछ कार्य करेगा, कोई साइंटिस्ट बनेगा, कोई डॉक्टर बनेगा और कोई दूसरे तरीके से अपने देश की, अपने समाज के लोगों की सेवा करेगा और बदले में वो उससे धन भी प्राप्त करेगा, जिससे कि वो अपने जीवन को, अपने परिवार के जीवन को भी सुचारू रूप से चला सके। तो इन सारी चीज़ों को ऐसे बच्चों के माँ-बाप को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं ऐसे लोगों को, समाज के कुछ लोगों का उदाहरण भी दूंगी और उन्हें ये समझाने की कोशिश करेंगे हम कि अपने बच्चों को पढ़ाओ लिखाओ ताकि लोग भी उन बच्चों पर गर्व कर सकें और उसके साथ-साथ वह आप लोगों को भी नमन करें कि आप उनके माता-पिता हैं। तो एक तो जब आप अपने बच्चों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे तो उसके बाद क्या होगा कि बच्चे जो है सभ्य समाज के नागरिक बनेंगे और लोग भी उनकी तरफ गर्व की नज़र से देखेंगे कि देखो उसका बच्चा डॉक्टर बन गया, देखो उसका बच्चा सिविल इंजीनियर बन गया। तो इस तरीके से जो पढ़ने लिखने के बाद एक बच्चे का रुतबा होता है तो उस रुतबे से ना केवल उस बच्चे का ही मान बढ़ता है बल्कि उसके माता-पिता का भी मान बढ़ता है और वो भी बहुत ज़्यादा गर्वित महसूस करते हैं। तो ये सारे के सारी जो चीज़ें हैं, सारा का सारा जो दृष्टिकोण है, हम ऐसे बच्चों के माता-पिता को बताने की कोशिश करेंगे और इस जिम्मेदारी को पूरी तरह से निभाएंगे कि वो अपने बच्चों को पढ़ाएं और अगर उसके बाद भी वो नहीं पढ़ाते हैं तो फिर जो संभव हो सकेगा हम उनके लिए करेंगे। तो स्टूडेंट, उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.